हेलो हेलो हेलो, नमस्कार, जय श्री राम, जय हिंद। क्या हाल चाल हैं आप सब लोगों के? स्वागत है आपका इस एक नई कोशिश में, जो इस चैनल के ऊपर हम कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, कुछ नए तरीके से चीज़ों को सामने लाने की कोशिश करते रहते हैं। उसी कोशिश में एक नई कड़ी है ये, जहाँ पे in between, if not daily, in between we will read a book. एक पुस्तक को पढ़ने की कोशिश करेंगे हम। There will be no video, it will just an audio. So आप आराम से घर में घूमते घूमते बिना ये सोचे कि वीडियो देखना है, इसको सुन सकते हो। अ, इसके ऊपर अपना ओपिनियन बाद में दे सकते हो। It is a podcast, yes. तो जैसे कि मैंने बोला, एक नई तरीके की चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं और ये एक ऑडियो रहेगा, इसमें कोई वीडियो नहीं रहेगा। ना चूँकि कल हमने मोपला के बारे में बात करी और अ, मैंने आपको कल बोला था कि मैं इसी को कंटिन्यू रख के veer savarkar जी की एक किताब है, 130 पेजेस की किताब है ये, जिसको पढ़ने की कोशिश करेंगे हम साथ में, और 130 पेजेस को कोशिश करेंगे हम 6 टू 7 एपिसोड्स में ख़त्म करने की। We will try not to keep anything more than 30 minutes. ये पहला एपिसोड है तो इसमें थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ तो वो थोड़ा एक्स्ट्रा जाएगा। We will try to keep it thirty thirty five minutes every episode. कोशिश करेंगे हर दिन करने की और एक बुक को ख़त्म कर सकें। लेकिन अगर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी which needs to be covered in our 5:15 वाला शो, तो उसकी वजह से हो सकता है कि बीच-बीच में गैप्स आएँ। ये जो किताब है जो आज मैं आप लोगों के सामने पढ़ना चाहता हूँ वो मोपला के बारे में है। नाउ इसके पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, एक बजे अगर कृपया करके अगर आप मुझे बता दें कि अगर ऑडियो सही है, कोई इशू नहीं आ रहा, कोई डिस्टर्बेंस नहीं आ रही, then we will move ahead and I will tell you Veer Savarkar ji ने इस किताब के अंदर मोपला के बारे में, हिंदुस्तान के बारे में क्या लिखा है। सो कृपया करके एक बारी चैट रूम में थम्स अप देके बता दीजिए if the audio is sounding okay and कोई डिस्टर्बेंस नहीं आ रहा। My sincere request to you would be कि जो फेसबुक पे भी लाइव चल रहा है ये, वहाँ पे भी जाके इसको शेयर करें, इंस्टाग्राम पे शेयर करें, ट्विटर के ऊपर शेयर करें और व्हाट्सएप पे और अपने दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें तो अच्छा रहेगा। हिंदू तू कब जागेगा रे, हिंदू तू कब जागेगा रे। हे प्रभु, हमें मनुष्य जीवन के उद्देश्य पूर्ति के लिए सद्बुद्धि का वरदान दो। महाभारत के विनाशकारी महायुद्ध के पश्चात भी अनेकों शताब्दियों तक संसार में वैदिक संस्कृति का साम्राज्य रहा, परंतु धीरे-धीरे वैदिक जीवन पद्धति एवं प्रभु के वास्तविक स्वरूप सहित आध्यात्मिक मूल्यों का ह्रास होने के पश्चात संसार में मत मतांतरों के अंकुर फूटने लगे। वेद के अलग सबसे पहले दुनिया में पारसी मत का प्रादुर्भाव हुआ, फिर यहूदी, जैन, बौद्ध, ईसाई और अंत में इस्लाम।
जैसे जैसे वैदिक धर्म से अलग होकर अन्य मतों को जिस भी देश के वासी स्वीकार करते गए, वैसे वैसे ही वह भूभाग प्राचीन आर्यव्रत से अलग होता गया। इसकी एक झलक पाठकों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। यहाँ से शुरुआत होती है इस किताब की। 500 इकाई में पश्चिमी एशिया में मिस्र और साइरीनी, 1000 इकाई में पारस प्लस गंधार प्लस खोतान, 1500 इकाई में सुमात्रा, जावा, बोर्निया, सेलेनिस, मलाया, 1834 में अफगानिस्तान, 1872 में नेपाल, 1906 में भूटान, 1914 में तिब्बत, 1935 में श्रीलंका और 1937 में म्यांमार ब्रह्मदेश, 1947 में पाकिस्तान, 1948 में पाक अधिकृत कश्मीर, उन्नीस सौ बासठ में चीन अधिकृत भारत और उन्नीस सौ सैंतालीस इकाई में, जो कि 1941 में जाके बांग्लादेश बना, पाकिस्तान से निकल के बांग्लादेश। अब आपके मन में एक प्रश्न आपको बार बार कचोटता होगा कि आखिर मेरा ये प्यारा देश इतना इतने बार क्यों कटा, क्यों फटा? क्या हमें ये देश प्यारा नहीं था? क्या हम कमज़ोर व कायर थे? क्या यह भूभाग निर्जन, बंजर या बेकार था? या हम इनको संभालने या देख रेख करने में असमर्थ थे? नहीं, नहीं, नहीं। इनमें से कोई भी कारण इस अभागे आर्यव्रत की दुर्गति का नहीं है। इन सब ने मरने वाले घावों के कारण हमारी वैदिक संस्कृति, वैदिक धर्म, वैदिक विचारधारा या कहिए वैदिक जीवन पद्धति का हमारे जीवन से लोप हो जाना। जिस वृक्ष की जड़ों को दीमक ने खा लिया हो, फिर वह आंधी का सामना नहीं कर सकता। वह एक दिन में मिट्टी में मिलकर अस्तित्व खो बैठता है। यही हुआ इस अभागे आर्यव्रत के साथ, यानी कि हमारे भारतवर्ष के साथ। जातिवाद, छुआछूत, बाल विवाह, ऊंच नीच, अवैदिक मंत्रों की उत्पत्ति, बहुविध उपासना पद्धति, अनार्थ ग्रंथों की बाढ़ और धर्म शून्य निरंकुश राजसत्ता व धर्म सत्ताएं ही वह दीमक थी जिसने इस विशाल प्राचीन सभ्यता के स्रोत आर्यव्रत देश रूपी विशाल वट वृक्ष की जड़ों को खोखला कर दिया और खा लिया। परिणामत अरब से उठी इस्लाम की काली आंधी की ये आर्यव्रत टक्कर ना ले सका। मानव को अपनी दुर्गति के लिए स्वयं की न्यूनताओं को अधिक जिम्मेवार मानना चाहिए। भारतवर्ष के वैभव, वीरता, ऐश्वर्य और निष्कलंक प्राचीन वैदिक ज्ञान विज्ञान से युक्त गौरव को पेंदे में बिठा देने वाले इस्लामी आक्रमण को अकेले जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता।
इसके लिए भारत की अपनी विकृत धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक और अंधविश्वास, शोषण मूलिक कथित आध्यात्मिक परंपराएं अधिक उत्तरदायी है। उस किले को कोई भी ताकतवर शत्रु उस समय तक नहीं जीत सकता जब तक उसे गुप्त व कमजोर स्थलों पर आक्रमण करने का अवसर हाथ नहीं लग जाता, या फिर किले की सुरक्षा के प्रति जिम्मेदार व्यक्ति ही द्रोह करके द्वार ना खोल दे। भारतवर्ष पर किए गए आक्रमणों में से कुछ में मिली सफलता का कारण न तो मुसलमान की वीरता थी, न सूझबूझ, न युद्ध कौशल और न ही धार्मिक व दार्शनिक विशेषता। इन चंद्र आक्रमणों की सफलता का कारण थी भारत में फैली छुआछूत, जाति पाति का जंजाल, फलित ज्योतिष, मूर्ति पूजा, अंधविश्वास, वेद शास्त्रों का पठन पाठन, मात्र ब्राह्मणों के यहाँ कैद हो जाना, और वह भी केवल अवैदिक कर्मकांड के साधन के रूप में तथा विवेक रहित अहिंसा व शास्त्रीय मर्यादाओं से रहित विलासी धर्म व राजसत्ता। मेरे एक मित्र ने कहा, ये तो आपने नौ कारण गिना दिए। इन नौ कारणों में से कोई दो प्रमुख कारण कौन से हैं? उपयुक्त कारणों में दो प्रमुख कारण छांटना कठिन तो होता है, फिर भी वे कारण हैं छुआछूत और मूर्ति पूजा। मूर्ति पूजा भगवान का अपमान है और छुआछूत मानवता का अपमान है। जहां मनुष्य और भगवान दोनों का अपमान होता है, फिर क्यों ना ये सारे जहां के दुख, संकट, विपत्ति, दरिद्रता व दारुण विपत्ति अपना सदा के लिए डेरा जमा ले। राजर्षि वी डी सावरकर द्वारा लिखित मालाबार के हत्याकांड की सत्य घटनाओं पर आधारित मोपला उपन्यास इसका साक्षात उदाहरण है। मालाबार के हिंदुओं में नंबोदरी ब्राह्मण सबसे ऊंचे दर्जे के हैं। नंबोदरियों के नीचे हैं नायर, जिनको ब्राह्मण कहते हैं कि ये शूद्र है। इन दोनों जाति के अतिरिक्त एक और जाति है जिसका नाम है तिया। इस जाति को मालाबार में चारों वर्णों से बाहर समझा जाता है। उन्हें आज्ञा थी कि वह ब्राह्मणों व नायरों से 24 फीट दूर रहें। तिया लोग ब्राह्मणों के घरों व तालाबों में नहीं जा सकते थे। हिंदुओं का विनाश करने वाली इस बीमारी का विकराल रूप एक मुकदमे के रूप में देखा सक, देखा जा सकता है। फरवरी 1921 फरवरी 1921 को कैलिकट के में एक मुकदमा हुआ। मामला ये था कि एक ब्राह्मण मिस्टर शंकरन अय्यर की माताजी के पेट में भयंकर दर्द हुआ। मिस्टर अय्यर माताजी की उपचार के लिए डॉक्टर चोई को बुला लाए, जो एक तिया थे। रास्ते में एक तालाब पड़ता था। डॉक्टर चोई उस तालाब से गुजर कर मिस्टर अय्यर के घर पहुंच गए और इसी बात पर डॉक्टर चोई और मिस्टर अय्यर पर एक मुकदमा दायर कर दिया गया कि उन्होंने तालाब को अपवित्र कर दिया है। छह महीने तक मुकदमा मुकदमा चलता रहा। हिंदू जाति का दुर्भाग्य देखिए कि उस समय के बड़े बड़े प्रसिद्ध वकील, ग्रेजुएट और पढ़े लिखों ने यही गवाही दी कि बेशक एक तिया के गुजरने से तालाब अपवित्र हो जाता है।
मिस्टर एम गोपाल, वकील हाई कोर्ट मद्रास के उस समय के प्रख्यात वकीलों में से एक, वो भी इन दावेदारों में से एक गवाह थे। डॉक्टर चोई के वकील ने जिरह करते हुए कुछ प्रश्न किए, जिनमें से कुछ उदाहरण के तौर पे मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ। यदि एक तिया, प्रश्न, यदि एक तिया हिंदू रहते हुए तालाब के पास से गुजरना चाहे तो क्या वो गुजर सकता है या नहीं? उत्तर, नहीं गुजर सकता। प्रश्न, यदि वह तिया ईसाई बन जाए तो क्या वो इस तालाब के पास से गुजर सकता है या नहीं? उत्तर, हाँ, सरकार के बनाए हुए कानून के अनुसार वह उस तालाब के पास से गुजर सकता है। प्रश्न, यदि डॉक्टर चोई मुसलमान बन जाए तो क्या वो तालाब से गुजर सकते हैं? उत्तर, हाँ, गुजर सकते हैं। दुर्भाग्य हिंदू जाति का कि एक गौरक्षक रहते हुए तालाब पर से गुजर नहीं सकता, परंतु गौभक्षक बन जाने पर गुजर सकता है और तालाब अपवित्र भी नहीं होगा। जी हाँ, दुर्भाग्य हिंदू जाति का कि एक कुत्ते और जंगली जानवर द्वारा तालाब का पानी पीने से तालाब अपवित्र नहीं होता। तालाब के अंदर रहने वाले मेंढक, कछुआ, मछली आदि प्रजातियों से और पानी में ही मलमूत्र का त्याग करने से भी तालाब अपवित्र नहीं होता। प्राणियों में श्रेष्ठ मानव योनि में जन्म लेने वाले मनुष्य से तालाब मात्र इसलिए अपवित्र हो गया कि उसने कथित रूप से एक नीची जाति में जन्म ले लिया हो। इस उपन्यास में आप स्थूलेश्वर शास्त्री को यह कहते हुए सुनेंगे कि जब ब्राह्मणों के घरों गलियों में नीची जाति के लोगों का प्रवेश हो गया था तो अब कौन सा धर्म शेष रहा जो मोपलों इन मुसलमानों से बचाना चाहिए। जब मोपलों ने उनके सामने ही एक लड़की को निवस्त्र करके बलात्कार किया और हरिहर शास्त्री के द्वारा छोटी लड़की को एक दलित के हाथों लड़की के मामा के यहाँ सुरक्षित पहुंचाने का प्रस्ताव रखा तो स्थूलेश्वर शास्त्री तमक कर बोले कि नहीं, नीच जाति के व्यक्ति के साथ भेजने से अच्छा है उसे मोपले मुसलमान ही ले जाएं। ये हिंदू जाति के दुर्भाग्य की गाथा है। यही छुआछूत का विधान आप अलग-अलग जाति की नायर या ब्राह्मण से अलग-अलग दूरी के रूप में देख सकते हैं। तिया जाति 24 फुट, मस्कून 24 फुट, कनीसन 26 फुट की दूरी, यलाबन 64 फुट की दूरी, नायाड़ी 72 फुट की दूरी। हाय रे हिंदू जाति। मक्खी, मच्छर, कुत्ते, बिल्ली, भेड़िए, ततैये से दूर की दूरी की कोई निश्चित सीमा नहीं, परंतु मनुष्य की मनुष्य से दूरी इससे कम नहीं हो सकती। भारत के टुकड़े किसने किए? क्या विदेशियों ने? नहीं, बिल्कुल नहीं। जातिगत छुआछूत ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और 25 करोड़ आज के दिन भारत के मुसलमान कहाँ से आए? अरब से, ईरान से, बगदाद से? नहीं। जातिगत छुआछूत के कारण हमसे हमारे ही भाई अलग हो गए। आज अपनी व अपने पूर्वजों की संस्कृति को निकृष्ट व विदेशी यानी कि अरबों की संस्कृति, भाषा, धर्म व धार्मिक पुस्तकों को अपनी समझते हैं। अपनी ही पूर्वजों की संतान इस्लामिक आक्रांताओं को अपना हीरो यानी कि आदर्श समझते हैं। क्यों?
क्योंकि छुआछूत के विषैले व्यवहार ने ही ये हमसे अलग कर दिया। इसी छुआछूत ने काला चंद राय को सारे बंगाल को और पूर्वी भारत को, हिंदुस्तान को मुसलमान बनाने वाला काला पहाड़ बना दिया, क्योंकि यह छुआछूत ही एक बार मुसलमान बन जाने पर हिंदू के वापस धर्म में सम्मिलित होने का द्वार सदा सदा के लिए बंद कर देती है। पहले हम जिनको मंदिर में प्रवेश नहीं करने देते थे, वही मुसलमान बनकर उन मंदिरों को तोड़ने के लिए आते थे। उन्हीं मूर्तियों के अवशेषों को उठाकर मस्जिदों की सीढ़ियों में लगाते थे। कैसे हमारे ही लोग वैदिक संस्कृति के उपासक से विनाशक बन गए। हिंदू जाति का पतन, उसका दूसरा कारण मूर्ति पूजा सिद्ध हुई। इस बात को पढ़कर बहुत सारे हिंदू भाइयों की तथा अपने स्वार्थ की रोटियां सेकने वाले नेताओं की इस पर भौहें तन जाएंगी, परंतु शांत चित्त और विवेक शक्ति का प्रयोग करने पर वो मेरी बात से सहमत हो जाएंगे। वैदिक संस्कृति की जितनी हानि ईसाइयत और इस्लाम ने की, उससे कहीं हानि मूर्ति पूजा ने पहुंचाई है। एक समय सारे संसार में वैदिक संस्कृति का झंडा फहराने वाली आर्य जाति की संतान को अपने ही धर्म में शरणार्थी किसने बनाया? प्राचीन विशाल आर्यव्रत देश को एक छोटे भूखंड भारत में सीमित किसने किया? आत्मवत सर्वभूतेषु का पाठ करने वाले जाति को जातिगत छुआछूत का कलंक किसने लगाया? राक्षस राज रावण और कंस जैसे दैत्यों को समूल विसान कर, समूल विनाश करने वाले रामकृष्ण की सनातनों को मनोबल विहीन किसने बनाया? सारे संसार के रचयिता व समस्त ब्रह्मांड के संचालक व नियंत्रक को पुरोहित वर्ग के अधीन किसने लाया? महर्षि कपिल, कणाद और पतंजलि के अष्टांग योग पद्धति से प्रभु का साक्षात करने वाले हिंदू जाति के मत मतांतर के ब्रह्मजाल में किसने फंसाया? ईश्वर शक्ति, ईश्वर प्रीति, परोपकार, स्वार्थ त्याग, संयम, शुद्धता व चित्त की एकाग्रता के स्थान पर मात्र किसी दिन विशेष पर खाद्य विशेष का सेवन करना, किसी तिथि विशेष पर किसी किसी का मुख देखना तो दूर उसकी छाया तक का स्पर्श न करके सर्वश्रेष्ठ प्रभु भक्त कहलाने का मिथ्या भ्रम किसने उत्पन्न किया? सारे संसार को ज्ञान विज्ञान, चरित्र और शिक्षा का उपदेश देने वाली आर्य जाति की संतानों को शताब्दियों तक पराधीनता की लोहमयी बेड़ियों में किसने जकड़ के रखा? क्या सारे विश्व का औद्योगिक आदर्श मान जाने वाले वैश्विक व्यापार के केंद्र भारतवर्ष को भिखारियों का देश किसने बनाया? ऐसे लाखों का प्रश्न, ऐसे लाखों प्रश्न का उत्तर एक ही है, मूर्ति पूजन।
मूर्ति पूजा भगवान के साथ उसका अपमान है। मूर्ति पूजा आत्मबल व मनोबल की शत्रु है। इस्लाम के विरुद्ध कितनी ही लड़ाइयाँ मूर्ति के भरोसे हारी गई। सोमनाथ मंदिर का किस्सा प्रसिद्ध है कि मूर्ति को दाएं बाएं ऊपर नीचे चुंबक के पत्थर के आकर्षण से सोमनाथ की मूर्ति मध्य में लटकी हुई थी। इसी चमत्कार को दिखाकर पोप ने मंदिरों में अथाह संपत्ति इकट्ठी कर ली थी। क्षत्रियों को ये कहकर कि भगवान अपनी रक्षा करने में असमर्थ है, बहकावे में रखा। कितने ज्योतिषियों ने बहकाया कि अभी चढ़ाई का मुहूर्त नहीं है। किसी ने आठवां चंद्रमा बताया, दूसरे ने योगिनी दिखाई, परंतु जब महमूद गजनवी ने मंदिर को घेरे में लिया तो इस दुर्दशा से सब भागे। कितने ही पुजारी व उनके चेले कैद कर लिए गए थे, कितने कत्ल कर दिए गए थे। उस समय मंदिर व मूर्ति को न तोड़ने के बदले तीन करोड़ रुपए की पेशकश की गई थी। उस पर मुसलमानों ने कहा कि हम बुद्ध परस्त नहीं, बुद्ध शिकनी यानी मूर्ति भंजक हैं, और ये कहकर झट से मंदिर का और मूर्ति का तहस नहस कर दिया, जिसमें से 18 करोड़ के हीरे व रत्न निकले। इसे मात्र खाली आर्थिक हानि नहीं कह सकते हैं। बार बार हिंदुओं के मंदिरों व भगवानों की मूर्तियों के टूटने का परिणाम ये निकला कि इन्हें इस्लाम, मोहम्मद साहब और अल्लाह के सामने अपने भगवान कमजोर, कायर व बौने नजर आने लगे। यही कारण था यही कारण था कि सदा विजयी रहने वाले आर्य जाति की संतान हिंदू का मनोबल व आत्मबल सदा के लिए रसातल में बैठ गया। महमूद गजनवी ने इस आक्रमण में हिंदुओं को गाजर मूली की तरह काटा, स्त्रियों और जवान लड़कियों को गुलाम बनकर गजनी के बाजार में बेचा। ये मोपला उपन्यास इसी प्रकार की लूटमार, हत्या, बलात्कार और बलपूर्वक इस्लाम बनाने की कहानी है। इस्लाम के दो हथियार जिन्हें दुनिया में कोहराम मचाया, जन्नत और जिहाद। जन्नत और जिहाद। सारी दुनिया के मुसलमानों को यह विश्वास है कि इस्लाम समानता व मानव प्रेम का प्रतीक है। इस झूठ को बड़ी चतुराई के साथ प्रस्तुत किया गया है। वास्तव में हजरत मोहम्मद साहब ने सारी दुनिया को दो हिस्सों में बांटा, एक अरब और दूसरी ओर संसार के सारे लोग। इस विभाजन के अनुसार अरबी राज करने वाले थे, बाकी सब अरब संस्कृति और साम्राज्यवाद द्वारा शासित होने योग्य है। इस्लाम में मानव प्रेम या शांति जैसे शब्दों को मात्र एक ढोंग है। दूसरों के प्रति घृणा ही इस्लाम का मूल आधार है। इस्लाम के अनुसार मुसलमानों को छोड़कर बाकी सारी मनुष्य जाति सदा के लिए घोर नरक में जाएगी। इस्लाम का उद्देश्य अरब देश, अरब भाषा और अरब संस्कृति की महत्ता स्थापित करना है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक अंधविश्वास के द्वारा दुनिया के मुसलमानों का बुद्धि नियंत्रण किया गया है कि हजरत मोहम्मद साहब जन्नत यानी कि स्वर्ग दिला सकते हैं। उनकी आज्ञा का पालन ही जन्नत का आधार है, किसी के अपने पुण्य कर्म नहीं।
पैगंबर मोहम्मद साहब। पैगंबर मोहम्मद साहब की कथा अनुसार आपको 610 इकाई में एक पहाड़ी की हीरा गुफा में ध्यान करते हुए जिब्रिल के दर्शन हुए। जिब्रिल ने मोहम्मद को अल्लाह का लिखा हुआ संदेश पढ़ने को दिया और लोगों को इसका ज्ञान देने को कहा। गौर से सुनना। जिब्रिल ने मोहम्मद को अल्लाह का लिखा हुआ संदेश पढ़ने को दिया और लोगों को इसका ज्ञान देने को कहा। जब मोहम्मद साहब ने कहा कि वह तो अनपढ़ हैं, उन्हें पढ़ना नहीं आता, तब जिब्रिल ने क्रोध में आकर मोहम्मद साहब को तीन बार उनका गला घोटा। जब मोहम्मद साहब ने अपनी पत्नी खदीजा को ये वृत्तांत सुनाया तो उन्होंने कहा कि आपको अल्लाह ने अपना संदेशवाहक यानी कि पैगंबर चुना है। परंतु आश्चर्य की बात यह है कि अल्लाह ताला सर्वज्ञ होते हुए भी ये नहीं जान पाए कि जिनको वो अपना पैगंबर चुन रहे हैं वह व्यक्ति अनपढ़ है और लिखा हुआ संदेश पढ़ नहीं सकते हैं। अल्लाह यहूदियों का भगवान यहोवा था। एंजल के कुछ भागों से ये आभास होता है कि एक समय यहोवा कई अन्यों के साथ एल के अधीन था। एल को अरबी में अल्लाह कहते हैं। इस्लाम के भगवान के लिए इससे अच्छा और क्या काम हो सकता था, क्योंकि अल्लाह यहूदियों के भगवान से उच्चतर था और मोहम्मद साहब तो संप्रदाय कुरैशों का भगवान था और काबे का स्वामी कहा जाता था। काबे पर कुरैशों का अधिकार था, इसलिए कुरैशों को अल्लाह के लोग कहा जाता था। अल्लाह के पहले इब्राहिम के बेटे इस्माइल को चुना, फिर इस्माइल की संतति अरबों में से मोहम्मद साहब के संप्रदाय कुरैशों को चुना, फिर कुरैशों में से मोहम्मद साहब के वंश बानु हाशिम को चुना और फिर बानु हाशिम वंश में से अल्लाह ने सबसे अच्छे पुरुष मोहम्मद साहब को चुना। कयामत के दिन मोहम्मद साहब तुम्हारे पापों को क्षमा करवाकर जन्नत दिलवा सकते हैं। उस समय कुरैशों की अरबी भाषा थी, इसलिए कुरान भी अल्लाह ने कुरैशों की भाषा अरबी में दी। इसलिए मोहम्मद साहब कहते हैं कि जो भी कुरैशों को मान मर्दन करेंगे अल्लाह उनको नष्ट कर देगा। केवल कुरैशों को ही राज करने का कयामत तक अधिकार होगा, चाहे वो सदाचारी हो या दुराचारी। इसका प्रमाण ये है कि स्पेन पर 800 वर्ष तक के राज में सभी राजा कुरैशों संप्रदाय के थे। इसलिए अनवर शेख जैसे निष्पक्ष चिंतक इस्लाम को धर्म की अपेक्षा अरब का राष्ट्रीय आंदोलन तक मानता है। जिहाद, अल्लाह को न मानने वालों पर आक्रमण करके, हत्या करके, फिर उनकी संपत्ति और स्त्रियों को छीनने का नाम है जिहाद। इस सिद्धांत के अनुसार लूटमार, हत्या और स्त्रियों का बलात्कार, अपहरण वह पुण्य है जिससे जन्नत मिलेगी।
बलात्कार और अपहरण वह कार्य है जिससे जन्नत मिलेगी। इसका प्रमाण है ये आयत। खुदा ने मोमिनों से उनकी जानें और उनके माल खरीद लिए हैं और इसके बदले उनके लिए बहिश्त यानी स्वर्ग तैयार किया गया है। यह लोग खुदा की राह में लड़ते हैं, ये मारते भी हैं और मारे भी जाते हैं। नौ ग्यारह ग्यारह एक एक एक। यही कारण है कि जिहाद अर्थात अल्लाह के नाम पर जो भी मुसलमान नहीं है उनकी लूट मार व हत्या करके माले गनीमत यानी स्त्रियों और संपत्ति का उपभोग करके जन्नत प्राप्त करना हर मुसलमान का ध्येय है। स्वर्ग के प्रलोभन के बिना मुसलमान दूसरी जातियों के विनाश के लिए शायद इतने उत्हास इतने उत्साह से नहीं लड़ सकता। यही जिहाद का फल, यदि मर जाओ तो जन्नत और दूसरों को मारकर जीवित रहो तो माले गनीमत यानी स्त्रियां, संपत्ति और जवान सुंदर लड़कों के रूप में जो भी मिले वो तुम्हारा। केवल पांचवा हिस्सा अल्लाह के लिए पैगंबर को देकर बाकी सब आपस में बांट लो। इसलिए गैर मुसलमानों को जहां इस्लाम का प्रभुत्व है वहां मरने मारने का ही हक है। आप सिर्फ मर सकते हो, जिंदा नहीं रह सकते। जन्नत, इस्लाम के स्वर्ग की परिभाषा क्या है, जरा इसका लेखा जोखा देखते हैं कि इस्लाम में स्वर्ग की परिभाषा क्या है। वहां मेवे हर किस्म के खाने को मिलेंगे, वहां मेवे हर किस्म के खाने को मिलेंगे, शराब की नदियां बह रही होंगी और वह शराब ना सरदर्द करेगी ना नशा। वहां अनार और खजूर के वृक्ष ही वृक्ष हैं। शीतल मंडपों में गलीचे पर हर तकिए के सहारे एक मुसलमान के लिए बहत्तर हुरें मोटी मोटी आंखों वाली बैठी होंगी। चारों ओर पानी के चश्मे और हरियाली होगी। दूध की नहरें जिसका स्वाद कभी नहीं बदलेगा। व्यभिचार करने के लिए सुंदर सुंदर लड़के होंगे। हर मुसलमान की मर्दाना ताकत सौ गुना तक बढ़ जाएगी। हुरों का शरीर पारदर्शी होगा, शरीर का रंग देखकर आंखें चुंधिया जाएंगी और उनकी आंखें मोटी मोटी व काली काली होंगी। हुरों के शरीर शीशे जैसे और रंग लाल शराब जैसा होगा। आप कल्पना करिए, यदि जिहाद अर्थात दूसरों जो कि मुसलमान नहीं है का विनाश करके जीवित बचे तो अपहरण की हुई स्त्रियों, कन्याओं कन्याओं और संपत्ति का भोग करने को जो मिलेगा, अर्थात धरती पर ही स्वर्ग होगा। और मर गए तो ये स्वर्ग की लंबी चौड़ी भोगों की सूची आपका प्रतीक्षा करते हुए आपको मिल जाएंगी और वहां जाके आप अपने जीवन का आनंद उठा सकते हो। यही कारण है यही कारण है कि मुल्ला मौलवी लोग अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए इन दोनों हथियारों जन्नत और जिहाद का भरपूर उपयोग करते हैं और भोली भाली जनता को अपने चंगुल में फंसाते हैं। इसके दो उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करता हूं।
मालाबार में मुसलमानों को धार्मिक नेता को दंगल कह, थंगल कहते हैं। ये मोपला मुसलमान अपने थंगलों पर पूर्ण विश्वास करते हैं। थंगल जो कहे उनके लिए वह ईश्वर आज्ञा बराबर है। थंगलों के शरीर को पवित्र, योग निवृत्ति, पाप मुक्ति और मनोकामना की पूर्ति का साधन समझते हैं। मोपले थंगलों पर कैसे लट्टू हैं उसका एक उदाहरण देता हूं। मालाबार के अर्नाड तालुके में एक जगह मम्बरम है। इस जगह को, इस जगह के थंगल को बड़ा थंगल समझा जाता है। प्रसिद्धि अधिक होने के कारण अंग्रेज सरकार इस थंगल को कैद करना चाहती थी। मोपलों को किसी प्रकार इसका पता चल गया। बारह हजार मोपले इकट्ठे हो गए। डेप्यूटी कमिश्नर मिस्टर कोनाली का इसको पता चलने पर कैद करने का विचार छोड़ दिया, परंतु कुछ दिनों बाद इस थंगल को किसी न किसी तरह अरब भेज दिया गया। फिर जब 1855 इकाई में मोपलों से हथियार लिए जा रहे थे, तब चार मोपलों ने मिस्टर कोनाली की कोठी में घुसकर उनका कत्ल किया और अपने थंगल का बदला ले लिया। मोपलों को अपने थंगल पर कितना विश्वास है, ये आपको इस घटना से पता चलता है। इस मोपला विद्रोह में जब कुछ मोपले सरकारी सेना से मारे जा चुके थे, तो उसी दिन सायंकाल के चैम्बर शेरी का थंगल मस्जिद में बैठा हुआ आकाश की तरफ देख रहा था और हंस रहा था। पास बैठे मोपलों ने पूछा, हजरत आप किस बात पर हंसते हैं? वह बोला, ये तुम्हारे सुनने योग्य नहीं है। मोपलों ने हट किया कि जरूर बताएं। वह हंसता रहा और बड़ी देर बाद उसने कहा, मैं देख रहा हूं, मैं देख रहा हूं कि आकाश में जन्नत की खिड़कियां खुल गई हैं। मैं देख रहा हूं कि आकाश में जन्नत की खिड़कियां खुल गई हैं और उनमें से हूरें निकल कर मोपलों का स्वागत कर रही हैं जो आज सुबह शहीद हो गए थे। इस पर मोपलों ने पूछा, हजरत हमें ये दिन कब नसीब होगा? थंगल बोला, वह दिन तो आया हुआ है, तुम्हें पता है, गोरखों का कैंप लगा हुआ है, जाओ हमला करो और शहीद हो जाओ। इस पर 500 मोपले तैयार हुए, हमला किया और कट कर कर मारे गए। इसे कहते हैं बुद्धि नियंत्रण। इस्लाम के जन्नत और जिहाद ने मुसलमानों की बुद्धि को नियंत्रित किया हुआ था। वह मरने मारने को जन्नत का साधन समझता था। इसी मानसिकता ने मोहम्मद साहब के देहांत के बाद पहले चार खलीफाओं की निर्मम हत्या करवाई। खलीफा हजरत अबू बकर को जहर दे के मारा गया। खलीफा हजरत उमर को नमाज पढ़ते समय विषैली तलवार से काटा गया। हजरत उस्मान को उनके घर में घेर कर कत्ल किया गया। हजरत साहब के दामाद हजरत अली को करबला में कत्ल किया गया। हसन और हुसैन हजरत मोहम्मद साहब के दोहित्र यानी नातियों दोनों का कत्ल ईमान मानने वाले मुसलमानों ने किया, किसी गैर मुसलमान ने नहीं। अंत में एक चेतावनी हिंदू जाति को।
जिस मानसिकता ने भारत देश को इतना बड़ा अनर्थ किया है, वह आज भी ज्यों की त्यों है, उसमें किंचित मात्र भी परिवर्तन नहीं आया है। वह है जातिगत छुआछूत, बढ़ता पाखंड, अंधविश्वास व मूर्ति पूजा, वेदादि शास्त्रों के प्रति बढ़ती हुई अरुचि और शुद्धि, वापस हिंदू बनने में अनिच्छा। इस मालाबार के मोपला हत्याकांड में जबरदस्ती मुसलमान बनाए गए 2600 नर नारियों को आर्य समाज द्वारा शुद्ध किया गया। आर्य समाज की तरफ से वस्त्र व राशन वितरण का डिपो महीनों तक चलता रहा। इस पुनीत कार्य में आर्य समाज के दो महापुरुषों का विशेष योगदान रहा, स्वामी श्रद्धानंद, खुशहल चंद, जिनको आप महात्मा आनंद स्वामी के नाम से जानते हैं। अपने घर को सुरक्षित करने के लिए मुझे पूर्ण आशा है कि हिंदू जाति अपनी अंदर की न्यूनताओं को और दोषों को दूर करेगी। इस उपन्यास को हिंदू जाति की एकता के लिए एक औषध मानकर छपवाया जा रहा है। आशा है हिंदू जाति इस कड़वी दवाई को खाएगी और अपना रोग दूर करेगी। ये था आज का पहला एपिसोड, जहाँ पे आपको एक बैकग्राउंड से अवगत करवाया गया कि मोपला में किस तरीके से चीज़ें होती थी, किस तरीके से बुद्धि नियंत्रण की जाती थी, किस तरीके से बहत्तर हूरों का, स्वर्ग का, शराब का और निर्वस्त्र लड़कियों का झांसा दे देकर लोगों को इस्लाम में धर्मांतरण किया जा रहा था। जैसे कि मैंने बोला, इन सारे एपिसोड्स को हम 30 से 35 मिनट का रखेंगे, ज़्यादा लंबा नहीं रखेंगे। कल इसके आगे के दो चैप्टर्स में आपको पढ़ के सुनाऊंगा। Do we need to learn from this? Yes. क्या हम इससे कुछ सीख सकते हैं? हम इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। और जैसे कि मैंने बोला, कई बार ही होता है कि हम वीडियो नहीं देखना चाहते या नहीं देख पाते क्योंकि ज़िंदगी में और भी कार्य होते हैं हमें, इसीलिए कोशिश करी जा रही है इस चैनल के ऊपर कि आपके सामने ये ऑडियो प्रस्तुत किया जाए कि आप घर में कभी भी अपने हेडफोन्स लगा के इसको सुन के अपनी ज़िंदगी के कार्य करते हुए बिना किसी रोक टोक के आगे बढ़ते जाएं। मेरा आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट यही रहेगा, फेसबुक पे लाइव चल रहा है, उसे शेयर करें, अपने ग्रुप्स में इसको डालें। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप्स में हैं, फेसबुक ग्रुप्स में हैं, टेलीग्राम पे डालें, ट्विटर पे डालें, व्हाट्सएप पे डालें और इसको शेयर करें। कल शाम को सवा पाँच बजे इसके आगे के पन्नों को पढ़ने के लिए दोबारा आएंगे। I hope I hope कि आपसे दोबारा सवा पाँच बजे कल मुलाकात होगी। जय श्री राम, ध्यान रखना, कल दोबारा मिलेंगे। फिर से एक बारी जय श्री राम।